कि नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके यूटूब प्रेटफार्म नुपरे बेल क्लासेज में जैसा कि हम सभी लोग इंडियन पॉलिटी यानिकी भारती समध्यान यानिकी कांसिट्यूशन का लगातार प्रैक्टिस सेट साल्व कर रहे हैं उसी करम में आज हम लोग फिर से आजे हुए हैं एक नए चेप्टर के साथ में प्रस्णों के साथ में आज कर हमारा जो क्लास होगी यानिकी पार्ट होगा इंडियन पॉलिटी का इसमें हमने कुछ अच्छे कुछ समाधार कुछ पेपर में आये हुए यानि कि प्रीबे सेर के कूशनों को क्य क्या है समाहित या हुआ है तो सभी लोग मेरे भाई वास सांदार तरीके से क्या आजाए लाइब आजाए और मेरे दोस्तों कि सेशन को एक बास जोरदार तरके से सेर कर दीजिए और लाइक करना तो बिल्कुल न भूलें जैसा कि हम देपा रहे हैं हमाई साथ में जुड़ चुके हुए हैं मेरे प्यारे दोस्तों अगर प्रूब अबस्वागत है आप सभी लोगों का तो जी यहां जले भी भाई भी आए चुकी है गूड देवनिंग मेरे भाई स्वागत है आप सभी लोगों का तो बढ़ते हैं अपने पहले प्रस्ति और जो पहला प्रस्ण है मेरे दोस्तों हुमारा क्या कह रहा है जल्दी से वताई है क्या होगा इसका एंसर पहले प्रस्ण का एंसर क्या होगा मेरे दोस्तों कह रहा है कि संभिधान में हमारे राष्ट का जो उलेक है किस या किन नामों से किया गया है संभिधान में जो हमारे राष्ट या कि आरेच जी करें सकल ऐसी है कि लब मैरीज हो नहीं सकती है और वेरोज़गार इतनी है कि आरेंस मैरीज ना हुई पहुछ सही मेरे भाई सांदार तरीके से चलिए बढ़ते हैं अपने पहले प्रसंटिव पहला प्रसन हमारा है कि हमारे देश का जो नाम है वो किन नामों से करें कि जो हमारा अर्टिकल फरस्ट पिसकी बात करें कि अनुच्य एक कि यही कहता है कि जो भारत होगा क्या कहता है इंडिया राजियों का संग होगा राजियों का संग होगा तो अब मेरे दोस्त हम देख सकते होंगे इसका जो इंडिया क्या होगा यानि कि जो देश के नाम होंगे या तो भारत होगा या तो इंडिया होगा और आगे क्या कहा गया राजियों का संग होगा यानि कि संग हमारे देश की क्या बता रहा है पावर को डिनोट कर रहा है यानि कि सक्ती को बता रहा है और इसमें ये भी बताया गया मेरे प्यारे बच्छों कि जो भी कोई भी राजी होगा वो देश से अलग नहीं हो सकता है क्योंकि यहां यहां देश होगा और इसके अंतरगा छोटे-चोटे क्या होंगे राज्यों को देश से अलग होने की कोई सुतंत्ता नहीं है क्योंकि भारत बच्चा राजियों का संग है जी हाँएज अभी साथ में अभी अभी साथ सब्सक्ति कभी और रेनु मोर्या का अगला जो पर सब्सक्राइब को अइसए कह रहा है भारत के समयधान के अंतर गत निम लिखित में से किसका राज की सीमाओं में परिवर्वत्ण करने की सक्की प्राप्त है तो आपको एक बात याद रखनी है प्यारे बच्चों आपको एक बात यह याद रखनी है कि भारत के राजी हो राज में चाहे हम कह सकते हैं राज का निर्माड हो राज का निर्माड हो यानि कि नए राजियों का गठन हो ऐसे भी कहा जा सकता है नए राजियों का निर्माड हो या राज के हम कह सकते हैं नाम या सीमा या छेत्र में कोई परिवर्तन का अधिकार हो य अधिकार हमने दे एंसर हो जाएगा और क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा लाकियोत कुल है। है निख्राइगत है इंसर को देंसर शिह ठीक ब्रुब 495-2007 को दे रखी मिरे दोस्त तो हमने देखिये सक्ति संसत को दे राखिया यानि कि पार्लियामेंट के पास यह पावर्स है कि वो राजियों के नामों में, सिमाओं में, छेत्रों में या नए राजियों का गठन कर सकता है, ये सक्ति हमारे देश के किसके पास में है, संसत के पास में है, अगला जो जो जोरदार तरीके से प्रस्न है, बहुत ही चांदार तरीके से पढ़ना मेरे दोस्त कह रहा है निम्निकित में से कौन सा कथन नए राजियों के निर्मार के बारे में सही नहीं है कौन सा कथन सही नहीं है यानि कि तीन तो सही होंगे मिरे लल्ला और एक ही क्या होगा असत्य होगा तीन तो सही होंगे और एक मिरे लल्ला क्या हो जाएगा असत्य हो जाएगा एक एक पहलेती पहले शूची और चौथिन सूच्री की संसोधन का प्राधान होगा वह सही यह है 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 और उसके बाद क्या क्या मे का संसोधन समझा जाएगा ये बात असत्य है कैसे असत्य अभी आपको बताएंगे एंसर जो आपको मिल गया है उसके बात जायता है कि इस परियोजन के लिए विद्धेग संसर में तब तक पुनर इस्थापिन नहीं किया जा सकता है जब तक उसे राज के विद्धान मंडल क जिए इसका परभाव नहीं पड़ता है कि समझना मेरे प्यारे बच्चो एक बात को आपको क्या समझनी यह है कि जो हमारा आट यहां से समझना जो भाग एक है भाग एक कहता है संग एवं उसके राज छेतर का वरडन कहां पर है यह वरडन है भाग एक में संग एवं उसके राज छेतर का वरडन है तो कहां यह गया है आपको देखने को मिलेगा वह अनुच्छी दें एक से लेकर कहां तक मिलेगा प्रतो मिलें आफ एक कहता है कि अरजियों Kay संग तरत इंडिया क्या होगा राजियों का संग होगा उसके बाद आर्ट oc कहता है और उसके बाद रहे गया है अपकल टी कर दो कहता है वह ही कहता राज्यों की सिमाओं छेत्रों वों उनके नामों में क्या कर सकती है परिवर्त्र में परिवर्त्र में है यह बात कही गई है किस में यह बात कहां दी गई ही मेरे प्वेरी बिंट्री में अब और आर्टेकर चार जो बनाया गया है क्या समझना आर्टिकल 4 जो है खोड़ा अजीव है क्या है मेरे बच्चे आर्टिकल 4 यह कहता है तो इसे आर्टिकल 368 के तहत सम्विधान संसोधन नहीं माना जाएगा यानि कि इस बात की इस बात की क्या दे दी गई है आजादी दे दी गई है क्या है कि आर्टिकल दो और तीन के तहट अगर कोई काम होगा तो उसे सम्धान संसोधन मेरी प्यारे बच्चो नहीं माना जाएगा यानि कि उसे 368 से बाहर रखा गया है तो आपका जो प्रस्म था इसको समझना इसमें यहीं तो बात कही गई सम्धान संसोधन समझा जाएगा लेकिन अभी हमने क्या कहा कि इसे सम्धान संसोधन नहीं माना जाएगा प्यारे बच्चो इसे क्या नहीं माना जाएगा सम्धान संसोधन नहीं माना जाएगा तो एंसर जो आपका हो जाएगा क्या हो जाएगा सी हो लाइन सवगंसा चाहिए याई सब्सक्राइब को हुए पारित करना लोगों ने सब्सक्राइब कर लोगों लोगों हमक्सक्राइब हमको एक बच्चा का ऐसा साधारण विधेत पारित करना होता है साधारण विधेत का मतलब उसे अपने सदनों के द्वारा कितने एक बटे चार बहुमत से क्या कराना होगा पारित करना होगा और ऐसा अगर हो जाएगा तो वह काम भी हो जाएगा यानि कि समधानिक संसोधन के लिए बाहमत हो जाएगा क्या है के लिए नए राज के लिए कैसा बाहमत चाहिए चाहिए कि लगों के आंसर ब्यार है प्यार के लोगों का सही रखो जाकी पढ़ने में भी आपको मजाए और हमको पढ़ाने में मजाए अगला जो प्रसन है वो कुछ ऐसे कह रहा है निम्निकित मैंसे कौन नए राज्यों के निर्माड के लिए स्वैंबधाने को बंद नहीं है यानि कि सिदे सिदे कह रहा है कि अगर नया राज्य का निर्माड करना है मेरी प्रस्चों तो कौन साय साथ समझाय को बंद नहीं है अब अगर हम इनके आप सनों पर आएं तो आप सनों में हमारे यहां दिया गया है किसी राज का छेत्र घटा कर उसके बाद कहा गया है किसी राज का नाम परिवर्तन कर और एक राज संग राज चेत्र साम्मिल कर सकेगा बताए जोरदार तरीके से पूसर नंबर पांस का एंसर क्या होगा मेरी प्यारा बच्चों जी हां हम देख रहे हैं सभी लोगों के एंसर भी आ रहे एकदम सांदार तरीके से बताए कूसर नंबर पांस जो है इसका एंसर क्या होगा मेरी प्यारा सब्सक्राइब तरीके से जी हाँ बहुत बहुत स्वागत आप सभी लोगों का कि जी हाँ फटा फट सभी लोगों के एंसर आ जाना चाहिए कि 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 पता होगा एंसर ऐखिए असर ऐचुका है प्र्यांग का सिंह का एंसर आ चुका है एंसर नमबर د होगा दि होगा एकडम सांदार तरीके से जो ऐसर होगा क्या होगा डि होगा क्या कहिरा होगा निमार के लिए संविधानी कुपबंद नहीं है संविधान में कौन सी बात परभासित नहीं की गई है तो किसी राज का छेत्र बढ़ा कर यह बात तो सही है किसी राज के शेत्र को घटा कर किसी राज का नाम परिवर्तन कर लेकिन क्या कह रहा है एक राज या संग राज चेतर को सामिल कर सकेगा ऐसा कोई बात नहीं वरेडित है तो answer क्या हो जाएगा मिरे दोस्त वह answer हो जाएगा हमारा अगला जो सांदार तरीके से प्रस्रिन दिया गया है वो यह कह रहा है निम्नकित में से काउन सा सम्विधान के अनुछे तीन के तहत सम्विधान के एक कानून द्वारा संभव नहीं है सम्विधान के अनुछे तीन के द्वारा कानून के द्वारा संभव नहीं है बताइए मेरे भईया अनुछे तीन के द्वारा क्या बात संभव नहीं है तो ये तीनों बाते तो बच्चा हमको पता है कहां दी दी गई है जबकि कहरा नए राजियों का गठन तो ये नए राजियों ने लीनों का गठन तो मेरे लेला कहां पर है तो ये अर्टिकल बच्चा कहां पर है और ये बाते कहां पर थाहें आप आपको क्या हो जाय को है पर 25 गईरोंश का also सब्सक्तकरूमर कजा को दिहान कपढ़ना पड़ना और जो इसका एंसर को बहुत धिहान पूरुवग देना भी है किरा संगहात्म विवस्था के अंतरगत निम्निकित में से कौन सा कथन सही है अगला पहला क्या किरा भारतिय समधान के अंतरगत राजियों को संग से अलग होने का अधिकार नहीं है यह बात तो पूरतया मेरे लिल्ला क्या है सत्ति है अगली बात क्या करा अलग होने की मात्र बाती सभी क्या है असत्ति हैं बाती सभी क्या हो जाएंगे घलत हो जाएंगे जी थी मेरे क्योंकि अब व्यक्ति की सुरत्ष्चा कहा है तो वह है अर्टिकल 19 में मेरे प्यारे बच्चो इसका बताईए अंसर क्या होगा सांधार तरिखे से कूलिचान का एंसर क्या होगा होगा धुर्चर नमराट का फ्या होगा मिरे बच्चि क्या होगा मेरे पहले बत से एंसर राज पुनर गठन आयोग ने एक नॉम्बर 1956 को कितने राज तथा केंस आशिक या कितने संग राज बनाए तो देखना अगर हम राज पुनर गठन की बात करें यहां से समझना राज पुनर गठन की बात करी जाए राज पुनर गठन की अगर बात की जाएगी तो राज पुनर गठन जो आयोग बनाया गया आयोग बनाया गया मेरे बच्चे कब 1903 में जिहां पूर्वक सारी बातों को समझना आयोग बनाया गया 1903 में किसकी अध्यस्ता में तो अध्यस्ता थी इस समय बच्चा किसकी तो फजल अली आयोग कौन सा आयोग बनाया गया था फजल अली आयोग और बच्चा हम यहीं पर कह दें कि राज पुनर गठन अधनियम कब आया राज अधनियम तो राज पुनर गठन अधनियम तो राज पुनर गठन अधनियम लाया गया मेरे बच्चे कब 1906 में राज पुनर गठन अधनियम कब आया 1906 में और इसके तहत हमने कितने राजी बनाए तो मनाये मेरे विया कितने फोर्टीन राजी प्लस में छे केंद्र सासित पर स zac इंदर साशित समय हो जाए को そう है लकाए हो जाएगा आप सانदार तरीके से ऐंसर क्यों जाएगा इन सभी बातों को और राज़ पुनर गठन आयोग किसा अधर प्रव तरीद इसाधर पर आहाएठा एघ्रात था कि राज पुनर गठन आयोग जो इन शो था पीस आधार पर आया तो मेरे पैरे बच्चों किस आधार पर आया वह आया आशाई आधार पर अगला जो शांदार तरीके से मेरे बच्चे परसन है वह कुछ ऐसे कह रहा है किस संमिधान संसुधन द्वारा दिल्ली को राए टिल्ली को राव कर दर्जा मिला बताए मेरे बच्चे कहीं राए देधार करता हुँर हो जाएगा इंस मैं से अगर दिल्ली को राष् ballsक राजशल् C प्रश्ंदार तरीके से अगले मेरे बच्छो जो प्रसंद दिया गया है वह यह कह रहा है सिक्किम भारत का एक राजी बनाया गया था प्रस्न बहुत ध्यान से समझना दो परकार से इसके एंसर है और दोनों परकार से इसकी बातों को आपको बताया जाएगा सिक्किम को पूर राजी का धर्जा का बनाया गया तो अगर बात की जाएगी कि सिक्किम भारत का राजी ब के द्वारा लेकिन अगर यहीं पर कह देगा इसे पूर्राज का दर्जा मिला तो पूर्राज का दर्जा इसे मिला 36 में सम्विधान संसोधन तल्ला 1975 के द्वारा पूरी बाते आपको समझ में आई होंगी क्या ही होंगी मेरे बच्ची 35 में सम्विधान संसोधन के द्वारा इसे राज बनाया गया और पूर्राज का दर्जा कि सुवर्स दिया गया तो 36 सम्धान संसोधन 1975 के द्वारा मिड़ बच्ची 36 सम्धान संसोधन के द्वारा पूर राजी का इसे क्या मिला दर्जा मिला मेरे तेरा बच्ची अगला जो सांदार तरीके से जो प्रस्ण है वो कुछ ऐसे कह रहा है जिम्लिकित राजियों के गठन पर विचार की जिये य जो बनाये गए थे उसके बाद से जब राजियों का गठन शुरू हुआ तो सबसे पहले मेरे बच्चे उसके बार में हम कहिएते हैं 1963 में बनाया गया प्यारे बच्चे कौंसा नागालेंड और 1963 में बनाया गया कौन और अगला राज बताएं। और उसके बाद में 75 के बाद में हम लोग बनाएंगे मेरे भीया कौन सा 1975 में 75 में कौन सा बना सिक्किम बन गया मेरे प्याड़े बच्छे सिक्किम बन गया 75 के बाद में देखा जाये तो अब रहरत में राज हो जोके 22 के बाद में 1987 में राज बनाया गया तब बनाया गया गया और अवडाचल परदेश बनाया गया अवडाचल परदेश के सा साथ में 25 बनाया गया कौन सा गोवा और उसके बाद में 1 नवंबर संदो हजार को बनाया गया और 9 नवंबर एक नौ और पंद्रा एक नौ ऑर पंद्रा नौंबर सन 2000 में बनाए गए गे तीन राज एक साथ में पहला बनाया गए बावु कौँ सा 30 गड़ी कौँ सबना तो जून दो कुछ डून दो हजार चवदा को अगला राजि कौंसा मेरी प्यारे बच्छी बनाए गया तो बनाए गया ते लंगाना अगर हम अपने प्रस पर आएंशर अगर देखें प्यारे बच्छो अगर आप चाहें तो स्क्रीन भी ले सकते हैं मुआ जी हाँ अगर हम चाहें तो अपना भया इसको देख सकते हैं कि कैसे कैसे राजी बने तो देखो सब से पहले कौन सा बना था हर्याडा की बात की जाए तो हर्याडा कब आया नबर पर गलती ही हो जाएंगे उसके बाद अगर देखा जाए तो कौन सा या बर्मेल का यानि मेरी प्रेले बेछी आपका यह हो जाएगा एंसर क्या हो जाएगा भी हो जाएगा एक सांदार तरीके से जी हां सभी लोगों के एंसर आज चुके हैं एक दम सांदार तरीके से यो नौंबर को यूपी से अलग किया गया जी हां मेरे प्यारे बच्चो अगला जो कुस्चन है वो कुछ ऐसे कह रहा है क्या कह रहा है प्य को पढूर राज का दर्जा होने का सही करम बताइए सही करम में आप अगर देख सकते हैं तो पहली बात आपको देखो नागा लेंड यहां लिखा नागा यहां यानि कि ये दोनों आपसन तो आपके पूर्त Bent्तयां गलत हो गए नागा लेंड के बाद में अगर बात की जाएगी तो देखो अगर हम आप देखेंगे क्यों बी और डी में देखेंगे तो नागा लेंड के बाद देखो हर्याडा लिखा हर्याडा के बाद में सिप्किन लिखा फिर अबाचल प्रदिस यानिकि आंस्तर जो हो ज कुछ नहीं है क्योंकि मेरे प्यारे बच्छों आप पहले से ही इतना भटक चुके हैं कि अगर आपके साथ खिलवार किया जाएगा तो आपके जिंदगी सुता ही क्या हो जाएगी खराब हो जाएगी ऐसा यहां पर कुछ भी नहीं किया जा रहा है न्यू प्रिब्बल क्लास भी है कि जितनी चीज़े आपको बताई जाएं वह आप सांदार तरीके से तैयार करते रहिए और भीया टेस्ट देते रहिए आप फिल लगातार नंबर आएंगे अभी जैसे कल मैरातन टेस्ट का आयोजन क्या गया है कुछ लोग सोच रहेंगा कि जब एक्जाम नहीं तो कम टेस्ट देने क्या जाए तो मेरे प्यारे बच्चों आपको यह पिसांदार तरीके से बात बताई जा रही है कि अगर आपके नंबर टेस्ट में अच्छे आएंगे तभी तो आप जाकर भाया वह अच्छी चीजों को अपने पेपर में गें कर पाएंगे यह बात आप दिमाग से बिलकुन निकाल दीजिए कि एक्जाम नहीं तो हमारा टेस्ट देने का कोई मतलब नहीं अगर आप टेस्ट नहीं देंगे तो आप अपनी तयारी को परक कैसे पाएंगे कि हम किस पोजीशन पर हैं आखिर हमारे कितने नंबर आ रहें कोण इसी सब्जेक्ट में हमारे नंबर कम आ रहें उसी सब्जेक्ट को हमको फोकस करना है और अगर जिस दिन आपका ये कहानी शुरुआत हो गई उस दिन आपकी सेलेक्शन में कोई भी आबाधा नहीं आ सकती है आपका सेलेक्शन होना तय है यहां पर कोई ऐसी भलजी चीज़े नहीं की जाएंगी जैसे की बच्चा आपको पता होगा जो भी लोग यहां पर सेलेक्शन लगातार पाएं हैं वो आपके जानने वाले ही लोग हैं ऐसे कोई लोग नहीं है जो कहीं से बुला कर फोटो खिचवा दिया जाए ऐसा यहां का नूपरेबल क्लासिस का ऐसा कोई भी विचार नहीं रहता है कि वह हमेशा सच्चाई के प्रत है और सच्चाई के प्रत ही आपके साथ इमानदारी के साथ में लगी हुए तो बताए मेरे प्यारे बच्छों अगला जो कूश्चन हो जाएगा उसका एंसर क्या हो जाएगा प्यारे बच्छों अगला जो प्रसन हो जाएगा उसका कौन नाम बदल कर त मेरे पियारे बच्चो तो एंसर क्या हो जाएगा पहला ही एंसर गलत अगला जो सांदार तरीके से प्रसंद दिया गया है वो कुछ यह कह रहा है मेरे प्यारे बैच्चों भारते सम्धान के कौन से अनुच्छे नागरिक से संबंधित हैं यानि कि मेरे भाया नागरिक नहीं यहां पर बात ये होनी चाहिए नागरिक्ता से सम्बंदित है इसकी बच्चा इसमें सुधार क्या हो सकता है नागरिक्ता से क्या है सम्बंदित है नागरिक्ता से क्या हैं संबंदित हैं तो बताइए मेरे प्यारे बच्चों नागरिक्ता की अगर बात की जाएगी तो हम लोगों ने पढ़ा है नागरिक्ता से संबंदित है तो नागरिक्ता से अगर संबंदित की बात की जाएगी तो नागरिक्ता से संबंदित आर्टिकल बाबु किसमे है अनुचिद 5 से लेकर 11 तक और भाग 2 में हमारे यहां स्टीजन शिप यानि की नागरिक्ता का वरढण है भाग 2 में हमारे यहां बड़ा किसका वरण से लेकर न का आर्टिकल जो हो जाएगा क्या हो जगा 5 से 11 चार सारव नहीुकर पाग अगरणीव और भागए क्या एक इस संग राज यूम उसके सेटर अगला जो हैं वो कुछ ऐसे कह रहा है भारत में नागरिक्ता की निम्लिखित मेश्चा इसस्ताओं कौन सी चाहीं आज कहा है कि कौन सी प्रावधान भारत भारत और देश की दौरी बूर में कैसी हो जाएगी तो भारत में केवल brighthand किसका किया गया है एकल नागरिक्ता कर प्राउधान और जब एकन नागृता का प्रावधान है तो सभी क्या हो जाey餅 कि सही हो जाएगा जाएगा अगला जो सांदार तरीके से प्रचन है वो कुछ ऐसे करा हैं भारत प्रतम दिवधा भारत में नागृत तक होने के आधारों की अगर बात की जाएगी नागृता के समापन के मेरे प frase कि इतने आधार due इतनी है तरह प्रस proportel के आधार पर बात किया जाएगा झात्व मथ उसके बाद क्या कह रहा है किसी अने देश की नागिता से विवा करता है तो ऐसा बात नहीं है आप विवा कर सकते लेकिन भारत की नागिता आपके पास में पनी रहेगी और उसके बाद कह रहा है मेरे बच्चे क्या कि सरकार की आलोचना करता है तो सरकार की आलोचना करने से से आपकी नागित्ता नहीं जाएगी सरकार की आलोग्सण सब्ывать करने से आपकी नागित्ता नहीं जाते गी तो क्या कह है रहा है स्वेच्छा अंक्राद discipline प्राप्त करता है तीनों बातें सभी और जाएगी एक दो और तीन तो हो जाएगा किया हो जाएगा अब देखो क्या है नायृत्त परchair कर-舌 सकते हैं त्याग में कि अब उसके बाद होता है one et किये जाने पर अब इन तीनों आधार को आपको को समझना है पहला अधार क्या है अगर आप तो नागरिक्ता थयाग कर सकते हैं वरकास्टिजी का मतब अगर आप किसी अन्यदेश की नागरिक्ता को धारण कर लेंगे यह वरकास्ट कर दिए जाएंगे देखे जका नंबर और दो की बात कही गए उसके बार मेरे प्यारे बच्चे क्या कहा गया है केवल और एक और दो केवल एक और दो कहा एंसर में है लल्ला स्वेच्छा से अन्य देश की नाग्रिता प्राप्त करता है तो स्वेच्छा से अगर आप अन्य देश की नाग्रिता प्राप्त करेंगे मेरे पैरे बच्छो तो आपका क्या हो जाएगा यहां यह भी बात क्या हो जाएगी गलत तो हो जाएगी तो केवल जो एंसर हो कि अगर आप अपने देश की जानकारी को किसी सत्रू देश के साथ में साजा करेंगे तो आपको भारत की नागिपता से मेरे पहले बच्चे क्या कर दिया जाएगा वन्चित कर दिया जाएगा अगला जो सांदार तरीके से प्रसंद दिया गया है वो कुछ ऐसे कह रहा है जी हाँ मेरे पैयर बच्चे सुझीत कुमार जी का बहुत सांदार तरीके से आया है खत्म नहीं होती है जी हाँ यही बात हमने बताई है अगर नागिपता आप किसी अने देश से विवा करेंगे सब्सक्राइब तरहें कोई बात कही हमारे सम्मीदान में वड़ी नहीं है इसी वज़े से हमारा एंसर हो जाएगा केवल एक और दो हो जाएगा डिम्न में सब्सार नागिपता के अर्जन है तो सर्तों को को नियम 32 के लिए फिन पता है कि नाजिता में अगर संसोधन की बात आएगी तो संसोधन केवल और केवल करेगा कौन तो करेगा संसद बस इस बात को धान रखना बस नागरिक्ता में अगर कोई बात संसोधन की आएगी तो संसोधन मेरे प्यारे बच्चों किसके द्वारा किया जाएगा संसद के द्वारा ही किया जाएगा यानि कि पार्लियामेंट के द्वारा ही किया जाएगा इस परकार से हमारा एंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा डी हो जाएगा वो हमारा सिदे सिदे एंसर क्या हो जाएगा डी हो जाएगा जी हां एंसर क्या हो जाएगा डी हो जाए टन्ता की सर वत्तम सुरच्छा को नेमिद करता है सकतियों का प्रथक करणी नहीं 개 क्या किया गया प्रथक क्या प्रथक करणी क्या गया अगर वदारता तु रखनी olması सक्तिर औरसनुक्त अगर जाएंगे में मूर अधिकारो' करने के लिए नहरू पर नहरू रिपोर्ट के समर्थं किया था उसके बाद के रभिष साक़ारढ मूल अधिकार दिये गए हैं उसके यह बाद लूस परस्ता मूल अधिकार सामिल के गए क्रिफ्स मिजन मिद्व ठयाओ और यह यह भी लुइन नहरू रिपोर्ट में सुल मूल अधिकारों की बात नहीं हो जाएगा अगर हम मूल अधिकारों की बात करें अगर फंडामेंटल रेड्स की बात करें तो कहा जाता है इसकी सुरुवात कहां से हुई बृटेन से सुरुवात कहां से लेकिन अगर लिखित सम्विधान में पहली बार वरडित किया अमेरिका में भारत में इनका जो सुरुत है वो सुरुत बच्चा कहां से है तो इनको हमने लिया है कहां से अमेरिका से लिया है तो यह भाग तीन में ला मेरे वाग तीन में है और अर्टिकल तो हम कहा सकते हैं बारा से थीक तक ने परकार के हैं को प्रकार हैं इनके कितने इस बातों को आपको क्या रखना है याद रखना प्रकार कितने मेरे प्यारे बच्चे इनके अगला जो प्रस्ण है वो कुछ ऐसा कहे रहा है मेरे प्यारे बच्चे के रायनी मिखित में से किसी बेक्त ने मूल अधिकारों को हमारे लोगों के लिए एक पर्तिग्या तता सब विदेश के साथ किया गया समझाओता कहा है बता दीजिए पर्तिग्या और सब विदेश के साथ किया गया लल्ला उससे पहले जो नहरू रिपोर्ट आई थी तो उससे पहले आ गई थे 1928 में तो एंसर कैसे हो जाएगा 1935 जी एक बार जाकर ध्यान से पढ़िए लल्ला 1935 नहीं होगा एंसर नहरू रिपोर्ट में पहली बार मूल अधिकारों की बात कही गई थी कहरा है कि पर्तिग्या तता सब्देश के साथ किया गया समझावता कहा गया है तो बच्चा ये बात कही गई एक इसके दौरा डाक्टर एसरादा किसनन के दौरा आइंसर आपका क्य यह संविधान में उल्लेखित होते हैं मूल अधिकार हैं क्योंकि यह संविधान में क्या है वो लेखित हैं तीन परकार के मूल अधिकार दिये गए हैं मूल अधिकार बाबू से परकार के होते हैं तुझीद कुमाजी उसके बाद कहा गया है यह परजा तंतरात्मक होता है नहीं बाबू यह परजा तंतरात्मक नहीं होते हैं उसके बाद क्या कहा गया है मेरे त्यारे बैच्चों यहाँ लोग कल्यार कारी होते हैं या विक्तिगत विकास के लिए आवस्यक होते हैं यह लोग कल्यार कारी होते ह लेक सही तीसरा सब्सक्राइब एसी बात हम को कहां मिल जाएगी तो इसाब हमों मिल जाएगी एंसर नमबर इवी में यानि कि इसार हो जाएगा मेरे तेरे बच्छों क्या हो किजिए नीचे दिये कूट से सही उत्तर चुनिए क्या कह रहा है राज क्रत एख गारंटी जी यह राजियों के बुर्द एक हमको क्या देते हैं गारंटी यह समधान के भाग तीन में सुचिब दें यह भी बात क्या है सही है समाजी कार्थिक और राजनैतिक नियाए नहीं हैं क्योंकि वहां के मूरद काुछ ठिपरेंट बहुत हो nau mitä a whole ay सभी नो प्यारे बत्चो एंशर क्या हो जाएगा अग्दम सांदार तरीके से राइंशन क्या हो तरीके से अगला जो प्रस्ण है वो कुछ ऐसे रहा है भारतिय सम्धान का नुच्छे तेरा का मतब मेरे बलला क्या है मूल अधिकारों की बात कही गए अर्टिकल 13 में किसकी बात कहींस संदार तरीके से प्रस्ण है कुछ अशाल संदान के नुच्छे तौन सा तरीकल आपको आइस समघत करता है तो जैसे हमने मारे भाईया एक बात कही थी कि आर्टिकल जो 14 है वो कहता है विधी के समच समता और विधी के समच समता और अगली बात इसी में कही गई है कि विधी को पूर रूप से लागू करने की बात कही गई जाती वन्स धर्म और लिंग के आधार पर बेड़ भाव 17 में बाबू क्या आइस प्रिस्ता का अंत 17 में मेरे बच्चे क्या हो जाएगा प्रस्ता का अंत हो जाएगा अगला जो कुछ प्रस्न है वो कुछ ऐसे कहघा मेरे प्यारे बदेश से जोति मोर्या जी का भी इंसर आ रहा है एक जमसांदार तरीके से कहते हैं विल्दी क्या नियम या कानून अधिराज का मतलब है सबी के लिए कानून और सभी के लिए एक सभी के लिए कानों और सभी के लिए कराया थे